Hello everyone, welcome back to the channel. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ class 10 से एक और इम्पॉर्टेंट chapter जिसका नाम है संस्कृति। तो संस्कृति नाम का ये जो हमारा chapter है, इसमें लेखक ने सभ्यता और संस्कृति के बीच में जो डिफरेंस होता है, जो अंतर होता है, वही बताया है। साथ ही यह बताने की कोशिश किया है कि आज बहुत से व्यक्तियों को ना तो सभ्यता का पता है और ना ही संस्कृति का, किंतु वे संस्कृति के नाम पर समाज वालों को उल्लू बना रहे हैं, यानी कि यानी कि समाज में भ्रम फैला रहे हैं। लेखक को संस्कृति का बंटवारा करने वालों पर आश्चर्य होता है। जो मनुष्य के लिए कल्याणकारी नहीं है वह ना सभ्यता है और ना संस्कृति। तो अब तुम लोग पूरा का पूरा कंफ्यूज हो गए होंगे कि सभ्यता और संस्कृति का मतलब क्या है। तो chapter को शुरू करने से पहले मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मैं आपको सभ्यता और संस्कृति का मतलब बताती चलूँ, उसके बाद हम लोग chapter को शुरू करेंगे। और ऊपर मैंने जो आपको पढ़ाया ये chapter का एक ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन था। तो चलो सभ्यता और संस्कृति का मीनिंग देख लेते हैं। तो पहले संस्कृति। संस्कृति जिसे इंग्लिश में कल्चर कहा जाता है, संस्कृति एक ऐसा पर्यावरण है, यानी कि एक ऐसा इन्वायरमेंट है जिसमें रहकर व्यक्ति एक सामाजिक प्राणी बनता है, यानी कि एक समाज में रहने वाला प्राणी बनता है और प्राकृतिक पर्यावरण को अपने अनुकूल बनाने की क्षमता अर्जित करता है। यानी कि जो नेचुरल एनवायरनमेंट है उसको अपने हिसाब से बनाने की उसके अंदर क्षमता यानी कि कैपेबिलिटी आ जाती है, इसे संस्कृति कहते हैं। आ जाती है कहने का मतलब है वो खुद के अंदर वो कैपेबिलिटी लाता है कि वो अपने आसपास के इन्वायरमेंट को, अपने प्राकृतिक इन्वायरमेंट को अपने अनुसार बना सके, इसे संस्कृति कहते हैं। सभ्यता का मतलब देख लेते हैं। सभ्यता जिसे इंग्लिश में सिविलाइजेशन कहते हैं। सभ्यता व्यक्तिगत और सामाजिक जीवन की वह अवस्था है जिसमें लोगों का आचार व्यवहार बहुत सुधर कर अच्छा हो चुका हो, यानी कि लोगों का जो व्यवहार है और उनका जो रहने का तरीका है वो सुधर जाता है, यानी कि लोग सिविलाइज हो जाते हैं, उसे सभ्यता कहते हैं। तो मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को संस्कृति और सभ्यता का मीनिंग अच्छे से समझ में आ गया होगा, और अगर नहीं आया तो एक बार फिर से सुन लो, आपको समझ में आ जाएगा। तो चलिए chapter का explanation शुरू करते हैं। और हमारे लेखक ओ मैंने तो आपको लेखक का नाम ही नहीं बताया। तो पहले, सबसे पहले मैं आपको लेखक का नाम बताती चलूँ। इस, इस चैप्टर के लेखक का नाम है भदंत आनंद कौशल्यायन। भदंत आनंद कौशल्यायन, याद रखना, भदंत आनंद कौशल्यायन। सभ्यता और संस्कृति दो ऐसे शब्द हैं जिनका उपयोग सबसे ज़्यादा होता है और जो सबसे कम समझे जाते हैं। स्थिति तब और विकट हो जाती है, यानी कि सिचुएशन और ज़्यादा तब ख़राब हो जाती है जब इनके साथ बहुत सारे विशेषणों का प्रयोग होता है। अब तुम लोग मुझसे मत पूछना कि विशेषण क्या होते हैं, फिर भी मैं आपकी जानकारी के लिए बताती चलूँ कि विशेषण को इंग्लिश में एडजेक्टिव कहते हैं। लेखक इन शब्दों के अंतर को समझाने के लिए हमें दो उदाहरण यानी कि एग्जाम्पल देता है। पहला उदाहरण है अग्नि के आविष्कार का और दूसरा सुई धागे का। जी हाँ, सुई धागे का। जब मानव का अग्नि से परिचय नहीं हुआ था, यानी कि जब मानव को, इंसान को आग के बारे में नहीं पता था, उस समय जिस व्यक्ति ने सबसे पहले आग का आविष्कार किया होगा वो बहुत बड़ा आविष्कर्ता रहा होगा, यानी कि बहुत ही बड़ा इन्वेंटर रहा होगा। ठीक इसी तरह से वह व्यक्ति भी बहुत बड़ा आविष्कर्ता रहा होगा, यानी कि बहुत ही बड़ा इन्वेंटर रहा होगा, जिसने यह कल्पना की होगी, जिसने यह इमेजिन किया होगा कि लोहे के एक टुकड़े को घिसकर उसके एक सिरे को छेद कर और उसमें धागा पिरोकर कपड़े के दो टुकड़े को एक साथ जोड़ा जा सकता है। वह योग्यता, प्रवृत्ति अथवा प्रेरणा जिसके बल पर आग और सुई धागे का आविष्कार हुआ, वह व्यक्ति विशेष की संस्कृति है, जबकि उस संस्कृति द्वारा जो आविष्कार हुआ उसे सभ्यता कहा जा सकता है। मैं उम्मीद करती हूँ कि इस लाइन का मतलब आप लोगों ने नहीं समझा होगा, तो मैं समझाती चलूँ। कहने का मतलब यह है कि वह योग्यता यानी कि उसके अंदर जो कैपेबिलिटी थी और उसके अंदर जो प्रेरणा था, जिसके बल पर उसने, जो इंसान जिसने आग और सुई धागे का आविष्कार किया, वो व्यक्ति विशेष की संस्कृति है, यानी कि वो एक संस्कृति कहलाएगी। जो उसने आविष्कार किया वो संस्कृति है। संस्कृति यानी कि उसने अपने आसपास के एनवायरनमेंट में से ही अपने अनुसार चीज़ों को इन्वेंट किया, जबकि उस संस्कृति द्वारा जो आविष्कार हुआ यानी कि उस संस्कृति द्वारा जो इन्वेंट हुआ उसे सभ्यता कहा जा सकता है। सभ्यता यानी कि सिविलाइजेशन। जो उसने इन्वेंट किया वो आज के इंसान की जो व्यवहार है, रहने का तरीका है, उसे वो अच्छा कर रहा है। यानी कि ये जो आग है और ये जो सुई धागा है, ये हमें हमारे जीवन के तरीके को सिविलाइज कर रहा है, इसीलिए ये सिविलाइजेशन हुआ, सभ्यता हुआ।
तो एक सुसंस्कृत व्यक्ति यानी कि जिसके अंदर अपने आसपास के एनवायरनमेंट को अपने अनुसार बनाने की जो कैपेबिलिटी होती है, वो व्यक्ति किसी नई चीज़ की खोज करता है, किंतु उसकी संतान, संतान यानी कि उसके जो जनरेशन है, उसके जो बच्चे हैं, उनको खोज की गई वह चीज़ अपने पूर्वज से अपने आप मिल जाती है। इस संतान को तो सभ्य कहा जा सकता है, यानी कि उन्हें सिविलाइज तो कहा जा सकता है, किंतु सुसंस्कृत नहीं, क्योंकि उन्होंने ये इन्वेंशन किया ही नहीं, उन्होंने अपने आसपास के इन्वायरमेंट को अपने अनुसार नहीं बनाया। उदाहरण के लिए यानी कि एग्जाम्पल के लिए न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत का आविष्कार किया था, यानी कि जो न्यूटन थे उन्होंने ग्रेविटी खोजा था, किंतु आज के युग के भौतिक विज्ञान के जो विद्यार्थी हैं उनको गुरुत्वाकर्षण के अतिरिक्त कई अन्य बातों का भी ज्ञान है जिनसे शायद न्यूटन अपरिचित ही रहे हो। यानी कहने का मतलब यह है कि न्यूटन ने ग्रेविटी को खोजा था, लेकिन आज के युग के जो साइंस स्टूडेंट्स हैं उनको ग्रेविटी के बारे में भी पता है और बहुत सारी ऐसी बातें भी पता है जिसे शायद न्यूटन नहीं जानते होंगे। आज के विद्यार्थी को न्यूटन से अधिक सभ्य तो कह सकते हैं, यानी कि आज के जो स्टूडेंट्स हैं वो न्यूटन से ज़्यादा सिविलाइज तो कहे जा सकते हैं, किंतु न्यूटन के बराबर सुसंस्कृत नहीं कह सकते। यानी कि आज के युग के जो साइंस के स्टूडेंट्स हैं वो इन थ्योरीज को पढ़कर सिविलाइज तो हैं, लेकिन वो न्यूटन के बराबर सुसंस्कृत नहीं है। यानी कहने का मतलब यह है कि वो लोग अपने आसपास का जो प्राकृतिक और सामाजिक इन्वायरमेंट है उसको अपने अनुसार नहीं बना रहे, यानी कि वो किसी चीज़ का खोज नहीं कर रहे, इसलिए वो न्यूटन के बराबर सुसंस्कृत हम उन्हें नहीं कह सकते। तो लेखक कहता है कि आग के आविष्कार के पीछे पेट को भरने की प्रेरणा रही होगी, यानी कि आग का आविष्कार कैसे हुआ होगा, उस टाइम पर सबसे ज़रूरत रही होगी इंसानों की पेट को भरने की, यानी कि एक मांस का टुकड़ा है उसे कैसे कच्चा खाया जाए, तो उसे पकाकर खाने के लिए आग का आविष्कार हुआ होगा। पेट को भरने के लिए ये उसकी एक ज़रूरत रही होगी, इसी की वजह से आग का आविष्कार हुआ। ठीक उसी तरह से सुई धागे के आविष्कार के पीछे ठंड से बचने और अपने शरीर को सजाने की प्रेरणा प्रमुख रही होगी, यानी कि यानी कहने का मतलब यह है कि सुई धागे के आविष्कार का जो सबसे मेन कारण रहा होगा वो या तो ठंड से बचने के लिए या फिर अपने शरीर को सजाने के लिए। लेखक का मानना है कि यदि किसी व्यक्ति का पेट भरा हुआ है और उसके तन पर, बदन पर कपड़े हैं तो वह रात में आकाश में तारों को देखकर निठल्ला नहीं बैठ सकता। इस प्रकार का जो व्यक्ति होता है वो तारों के रहस्यों को जानने के लिए प्रयास करेगा, तो इस प्रकार का व्यक्ति संस्कृत व्यक्ति होगा।
यानी कि उसके अंदर जिज्ञासा होगी तारों के बारे में जानने की, तो वो तारों के बारे में जानने की कोशिश करेगा। तो इस प्रकार का जो व्यक्ति होता है वो संस्कृत व्यक्ति कहलाता है। अतः संस्कृति का जनक वही है जो भौतिक कारणों से नहीं अपितु अपने अंदर की सहज जिज्ञासा के कारण ज्ञान की प्राप्ति करता है। यानी कहने का मतलब यह है कि संस्कृत व्यक्ति वही है जो अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए नहीं बल्कि अपने अंदर की जो जिज्ञासा है, जो क्यूरियोसिटी है, उसके कारण जो ज्ञान प्राप्त करता है, जो नॉलेज प्राप्त करता है, वही व्यक्ति संस्कृत व्यक्ति है। यानी अपनी इच्छाओं को ना देखकर अपने अंदर की जो क्यूरियोसिटी है उसके लिए जो व्यक्ति ज्ञान प्राप्त करता है वही व्यक्ति संस्कृत व्यक्ति है। संस्कृति का दूसरा हिस्सा हमें ऐसे ही मनुष्यों से मिला है। मनुष्यों यानी कि जो ज्ञान विद्वान लोग हैं उनसे ही हमें कल्चर का दूसरा हिस्सा मिला है। फिर आगे जो लेखक है वो कहता है कि दूसरों के कल्याण के लिए, दूसरों की भलाई के लिए जो आविष्कार होते हैं वो तो संस्कृति है ही, साथ में हमें जो मनीषियों से यानी कि जो ज्ञान विद्वान लोगों से जो मिला है वो, वो भी संस्कृति है। लेकिन इसके अलावा संस्कृति वो भी है जो हम दूसरों के कल्याण के लिए काम करते हैं, वो भी संस्कृति ही कहलाता है। जैसे कि लेखक यहाँ पर कुछ उदाहरण देते हुए कहते हैं कि जो अपने मुंह की ओर से ले जाते हुए कौर को दूसरे के मुंह में डाल देते हैं, या फिर रोगी बच्चे को गोद में लिए हुए सारी रात माँ बैठी रहती है। ऐसा सुना जाता है कि रूस का भाग्य विधाता लेनिन डबल रोटी के सूखे टुकड़े को खुद ना खाकर दूसरों को खिला देता था। संसार के मजदूरों को सुखी देखने के लिए कार्ल मार्क्स ने अपना सारा जीवन दुख में बिता दिया। यहाँ तक कि गौतम बुद्ध ने अपना घर केवल इसलिए छोड़ दिया, इसलिए त्याग कर दिया, अपना सारा राजपाट इसलिए त्याग कर दिया ताकि वो लोगों के दुख को समझ सके और ज्ञान को प्राप्त कर सके। तो इस तरह से ऐसी योग्यता जो किसी महामानव से उसका सब कुछ त्याग कराती है वह संस्कृति है। तो संस्कृति क्या है? संस्कृति जो दूसरों के भलाई के लिए जो आविष्कार होते हैं वो संस्कृति है। जो हमें मनीषियों यानी कि ज्ञान विद्वान लोगों से जो कुछ मिला है वो संस्कृति है। और जो दूसरों के लिए, दूसरों के कल्याण के लिए अपना सब कुछ त्याग कर, अपना सब कुछ छोड़कर दूसरों के हित में, दूसरों के भलाई के लिए काम करते हैं वो संस्कृति है। अब सभ्यता क्या है? संस्कृति का परिणाम है सभ्यता। हमारे खाने पीने के जो तरीके हैं, हमारे ओढ़ने पहनने के तरीके, हमारे आने जाने के साधन यानी कि जिन ट्रांसपोर्ट का यूज़ करके हम यहाँ से वहाँ आते जाते रहते हैं, हमारे परस्पर कट मरने के तरीके, यानी कि लड़ाई झगड़ा में हम जिन हथियारों का इस्तेमाल करते हैं, ये सब हमारी सभ्यता है। फिर जो लेखक है वो आगे कहते हैं कि मानव की जो योग्यता उससे आत्मविनाश के साधनों का आविष्कार कराती है, उसे संस्कृति या असंस्कृति क्या कहे। यानी कहने का मतलब यह है कि जो आविष्कार होता है वो ज़रूरी नहीं कि वो इंसानों के भलाई के लिए हो, उसी आविष्कार को कोई दूसरा किसी के विनाश के लिए भी यूज़ कर सकता है। जैसे जैसे कि जो आग का आविष्कार हुआ वो एक तरह से हम उससे खाना पकाते हैं, तो ये सारे मानव के भलाई के लिए यूज़ किया जाता है। उसी आग को किसी के घर जलाने के लिए भी यूज़ किया जा सकता है। तो ऐसे ही जो लेखक है वो हमसे क्वेश्चन कर रहे हैं कि मानव की जो योग्यता उसे आत्मविनाश के साधनों का आविष्कार कराती है, उसे संस्कृति कहे या असंस्कृति, क्या कहे? असंस्कृति ही कहेंगे। इसी प्रकार से जिन साधनों के बल पर एक आदमी आत्मविनाश में जुटा है उन्हें हम उसकी सभ्यता समझे या असभ्यता। यानी कि कोई आदमी जो है वो अगर किसी के विनाश में जुटा हुआ है किसी साधनों के बल पर, तो उसे हम सभ्य व्यक्ति नहीं कह सकते, उसे हम असभ्य व्यक्ति ही कहेंगे। संस्कृति का यदि कल्याण की भावना से नाता टूट गया तो वह असंस्कृति होकर ही रहेगी और ऐसी संस्कृति का अवश्य भावी परिणाम असभ्यता के अतिरिक्त दूसरा क्या होगा। यानी कि यदि कोई काम मानव के भलाई के लिए नहीं हो रहा है तो वो असंस्कृति है और ऐसी संस्कृति का परिणाम जो है वो असभ्यता ही होगा, यानी कि असंस्कृति का परिणाम असभ्यता ही होगा। फिर जो लेखक है वो कहता है कि इसलिए मानव संस्कृति एक अविभाज्य वस्तु है, यानी कि जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते, और उसमें जितना अंश कल्याण का है, जितना पार्ट भलाई का है, वह अकल्याण की अपेक्षा श्रेष्ठ ही नहीं स्थायी भी है। संस्कृति है मानव संस्कृति, उसमें जितना अंश, जितना पार्ट भलाई का है वो अकल्याण की अपेक्षा में बहुत ही श्रेष्ठ है, ज़्यादा है और स्थायी भी है।